हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे M I Redmi Note ten Pro Max में और Samsung Galaxy F62 में और देखते हैं बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात की जाए डिस्प्ले से एम आई की है सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन इंच की, सैमसंग की है सिक्स पॉइंट सेवन इंच की और दोनों फ़ोन का रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और दोनों ही फ़ोन में super Amoled डिस्प्ले का यूज़ किया गया है और एम आई में आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। और बात की जाए प्रोसेसर की, एम आई का है स्नैपड्रैगन का सात सौ बत्तीस जी का, सी पी यू है टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का और इसमें एट नैनोमीटर्स का फिन फैट और इसका जी पी यू है छः सौ अठारह का। और सैमसंग का जो प्रोसेसर Exynos का है नाइन एट टू फाइव का, सी पी यू है two point seven gigahertz octa core का और इसमें सेवन नैनोमीटर्स का फिन फैट और प्रोसेसर के मामले में सैमसंग आगे है। बात की जाए बैक कैमरे की, एम आई का है क्वाड में मेन जो कैमरा एक सौ आठ मेगापिक्सल का, फिर एट का, फिर पाँच का, फिर टू का और सैमसंग का भी क्वाड में ही sixty four plus, twelve plus, पाँच प्लस पाँच पिक्सल का। बात की जाए फ्रंट कैमरे की, एम आई का है सोलह मेगापिक्सल का और सैमसंग का ही थर्टी टू मेगापिक्सल का और फ्रंट कैमरे के मामले में सैमसंग आगे है। बात की जाए बैटरी की, एम आई में है पाँच हज़ार बीस एम एच की और सैमसंग में ही सात हज़ार एम एच की और दोनों की बैटरी नॉन है, आप दोनों की बैटरी को निकाल सकते। और बात की जाए चार्जर की, एम आई में है तैंतीस वाट का और सैमसंग में ट्वेंटी फाइव वाट का और दोनों ही फ़ोन में आपको टाइप्स का सपोर्ट मिल जाता है और फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी आपको दोनों फ़ोन में मिल जाता है। और दोनों ही फ़ोन में आपको ट्रिपल सिम मिलती है, आप एक सिम पे दो सिम और साथ में एस कार्ड कार्ड भी डाल सकते हो और दोनों फ़ोन में कनेक्टिविटी है थ्री जी फोर जी की। और बात की जाए रैम की, दोनों में सेम ही छः जी बी और आठ जी बी की मिल जाती है और दोनों की वारंटी है एक साल की। और एम आई की जो मेमोरी है वो है चौंसठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी की और सैमसंग में है एक सौ अट्ठाईस जी बी की। और बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो एम आई का है एंड्रॉइड इलेवन और सैमसंग का है एंड्रॉइड टेन। और बात की जाए प्राइस की, तो सैमसंग का स्टार्टिंग है तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और एम आई का स्टार्टिंग है अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद करो बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको कम प्राइस में फ़ोन लेना है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश लेना है और बेस्ट कैमरा लेना है बैक और आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट लेना है तो आप जा सकते हो एम आई की ओर। अगर आपको सैमसंग का फ़ोन लेना है, बड़ी सी बैटरी लेनी है, बेस्ट प्रोसेसर लेना है तो आप सैमसंग के साथ जा सकते हो।